आप आगे श्रीमान दीपाग ठाकोर चक्वाग बोल्ला पुनिवासी उन्साइबान की उस्टे कैस उपाइदा प्रोशकार पार्टी कोट से धन्नुवाद जिशे महाराज ने अपने शीने में दफन कर रखा है आप है स्रीमान अंसु ठाकोर बबुल्ला पुनिवासी उन्साइबान की उससे ग्यारों पाइदा प्रोशकार पार्टी कोट से धन्नुवाद और यह राज शिर्प मैं और महाराज और दर्बारी हरी राम जानता है कौन साइसा राज है बंत्री जी शाम शिंग तुम्हारा भाई नहीं अरे वो मेरा भाई है तुम्हारे दुष्मन का बेटा है हलो हलो यह आप आगए कले सार भाया चक पभुल्लप निवासी और साइबातियों से ग्यारों पाइदा प्रोशकार पार्टी कोट से धन्नुवाद वो शिलापती बीजय प्रताब शिंग का खून है राज कुमारी इस शाबेली में पढ़ रहा है तो शिर्फ यह संकरगर की जानार और इस शंकरगर के शिंधाशन के लिए आज वो शोला शाल का हो चुका है और जिश्वत्वा राश करने के काबिल हो जाएगा हलो हलो आप है स्रिमान कमल भाईया और सान पुर्णवासू उनकी और से 40 उपाए यह लगकरदार बाबा के लिए महाराज बनते ही तुम्हे और तुम्हारा पिता शंकरशिंको लात मार करिश महेर से निकाल देगा मेरा भी नाम भी नाक्ति है मंत्रेजी मैं ऐसा हर्गिज नहीं होने दूंगे अगर ये शंकरगड की बाग दोर हांशिल करना चाहती हो तो तुम्हे काम करना होगा मैं तुम्हारे कहने से पहाडों से ठकरा जाओंगी मंत्रेजी लेकिन मैं संकरगड की महारानी बनकर रहूंगी हलो हलो आप है स्रिवान सत्यम यादा हो उन साइबान की और से ये कई सुपाय का प्रुष्कार हैं लेकिन कहा ते प्यार करो काईदे से पाईहल लहा के पार्टी को सधन्वा राश्कुमारी हर साल एक दीन आता है रच्छा बंधन का दिन और तुम हर साल तो में राखी बांती हो आप है सत्यम यादाओ सत्यम यादाओ जी 51 रुपाईगा प्रुष्कार है और उनका कहना है प्यार किया है तो डर ना किया गाना होना चाहिए कल वो दिन है शाम सिंग तुम्हारे कमरे में राखी बंधने आएगा लेकिन तुम्हें उसकी कलाई में राखी नहीं बल्कि प्यार बांधना होगा मिनाथ्षी प्यार बांधना होगा जैसा कहोगे मैं वैसा करूगा और मैं ये भी जानता हूँ कि शाम सिंग तुम्हें अपनी चान से भी ज़्यादा चाहता है हलो बारबार लगाता नोडों की बाचार काकरी नामावा था ना बोली ये सक्ट्य में यादाओं जी उनकी और से ये तीस रुपाय का प्रुष्कार है और गाना की फरमाई से प्यार किया है तो डरना किया हार तुम्हें वो अपनी चान से भी ज़्यादा चाहता है चान तक देगा लेकिन तुम्हारा कहना कभी मन्जूर नहीं करेगा वो तो मुझे मालूम है वो मेरा छोटा भाई है ये राज मुझे आज तक नहीं मालूम है और अगर वो तुम्हारी बात नहीं मानता तुशे अपने शीने से चिपका लेना और जमीन पे लेड़ दाना नीचे तुम रहोगी तुम्हारे उपर शाम सिंग होगा उशी समय में महाराश को लेकर तुम्हारे इसेन कच्छ में हधिर होगा बहुत अच्छी बात है महांत्री इस मंजर को दिखता शंकर शिंग आग बबूला हो जाएंगे शाम सिंग को सजाएं मौत दे देंगे और शाम सिंग के मरने के बाद ये शंकर गा किरियासत के मालकर में बन जाओंगे लेकिन हमें भूलना नहीं कभी नहीं भूलूंगी महांत्री जी राज कुमारी क्या बात है हम तो दिल दे हिचते हम तो दिल दे हिचते पस्तरी हाँ है बाकी थोड़ा सा थोड़ा सा थोड़ा सा प्यार हुआ है थोड़ा है पाकी थोड़ा सा प्यार हुआ है थोड़ा है पाकी हलो हलो आप है स्रिमान दिलीब सेट पांबे वाले उनकी और से इस गाने पे खोशो कर एकाई सुभाईगा प्रोश्कार बार्डी कोर्शाद है हम तो दिली दे हिचिते पास्टरी हां है बाकी थोड़ा सा थोड़ा सा थोड़ा सा थोड़ा सा प्यारी हुआ है थोड़ा है बाकी कौन सा मोड़ आया हूँ चिल्दकी के सपर में तुम बस गया तू ही तू कौन सा मोड़ आया जिंदकी के सपर में तू ही तू मेरी नजर में कौन सा मोड़ आया जिंदकी के सपर में तू ही तू मेरी पस एक जर में किर्की हर एक धरकन तुझ को पहेचालती है तू नहीं जालती है तूझ को पहेचाल लिया तूझ को पहेचाल लिया थोड़ा सा थोड़ा सा नार हुआ है थोड़ा है कादी अलो गनेज भाईया लो मैं एक दाई दे उधर ये आप है स्रिमान दिलीप सेठ बाम्बे वाले उनका कहना है प्यार करो च्यापक के चुमाले वो तिल की हर एक धलतन तुझको पहचानती है मरी चाहत को तू नहीं जानती है तुझको पहचान ने लिया तुझको पहचान ने लिया बस तरी हाहे बाकी फोला सा फोला सा फोला सा प्यार हुआ हो थोला है बाकी हलो राच कुमारी जी जाको यह लाए कि तो हम नहीं हमा लखनाव से लाज चला थाए तुरे टीबी होई यह कातो नहीं लबेरिया हो गए है फिर हम कहीं ह्साथारी होई तो लेकिन आज तक स्याम सिंग ने मुझे अपनी कभी सगी बहन के अलावा कभी पराया देहें बुलाना नहीं है वो खुद आएगा उसको याद होगा जरूर आएगा तो आएखा बन नहीं है और भाई बहन का ये सुब आउसर के त्वहार है और इसी सुब आउसर पेपहन भाई के कलाई में राखी बांगती है आर मेरा टाइम हो जुगा क्योंकि मेरी दीदी मेरा इंतिजार कर रही होगी चलू रच्छा बंदा नहीं राखी बंद वालो और इसी सा तू ते अरे दिली नहीं तू पे दिली तू पे या वाजी नया अरे दिली नहीं तू पे तू पे या वाजी नहीं तू पे नाचु आए पे या वाजी नहीं तू पे यारी पटासे तो यारी पचाये नहीं तसे तो का वे वुपाचाई आए हालो आप ये स्त्रीमान मनोच कुमार गाउत्म जी ग्राम अलार पनिवासी इसी गाउं और की ओर से ये 51 रुपाए लगणदास बाबा के लिए दे रहें और ये ग्यारर पाई पार्टी के लिए इनाम पड़ी गूर्षा धन्वाद यारी टेसे तो सेफुटेसे तो यारी उपचाये नारी टेसे तो करने बाचाये हलो हलो आप है स्रिमान बचव भया ग्राम गनेश पुनिवासी उनकी ओर से 101 रुपाए फरहरी बाबा के लिए चंदा दे रहें और ये काई सुपाए पार्टी के लिए नाम पार्टी कोट सा धन्वाद हलो भया कमेटी वाले भया आकर अपना चंदा लेते जाएं धन्वाद मेरी दीदी मेरा इंतिजार कर रही होगी शलू दीदी से राखी बंद भाओगा और राखी बंद भाने के बाद फिर दोस्तों के साथ खेलने के लिए जाओगा का बाद बाद दीदी बहुत मुलटका है और देर हो गई क्या तु मुझे दीदी कह रहा है और क्या कहूं तु मेरी बड़ी दीदी है और बड़ी दीदी जो होती है वो मा का दर्जा होता है बिल्कुल अच्छा नहीं लगता दीदी कहने से स्याम सिंग दर्वारी हरी राम क्या बात है राज़कमाली बिल्कुल लग गए शाये मेरे महल के सारे दर्वाजे बंद कर दीजे तुमें नहीं मालूम मिया राखी बंद है अहावा लागी तु मिठाई न उड़ जाए सिर्फ में गेट खुल रहने चाहिए तुम मुझे दीदी कह राए हाँ मेरे दीदी हो तुम मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता तु फिर क्या कहूं मैं कर श्याम ZING मैं तुससे कुछे बाते कर loops तो तु भूर तो नहीं मानेगा अरे मेरी दीदी हो मेरी बहन हो मुझे उम्र में बाड़ी हो आगर जरूरत बढ़ी तुम्हे अपनी जान भी हस्ते हस्ते निशावर कर दोऊगा मुझे जान की कोई जरूरत नहीं है हलो हलो आप हैं दिलीब सेड बाम्बे वाली उनकी उसे 11 रुपाई का प्रोश्कार लेकिन कहा थे महबबत तो कहली है हो करे का ताइनात हो लेकिन इंता कवनों पहनी भाई के साथ कारते नहीं है अच्छा जालवाया आप कहाई भीया बहन तु मुझे दीदी के रहना मुझे बिलकुल नहीं अच्छा लगता तु बहन दीदी न कहूं तु बहन कहूं तु मेरी बास सुनिया सामचिक चु मैं कहने जा रही हूं बहुत धान से सुनना अरि मानों कहना मेरा के राचा आप अरि मानों कहना मेरा अरि मिलके राचा आप अरि मैं भिचारी बनो तु बिचारे एक ठेलो तु भरा दीमा कराब हो गया क्या अरि हाद जोलू में दी दी तु क्या करे रही और जुबा से सुथने ऐसा सुनाओ किस जुबा से हराब कि तु मुझे दी दी मत को मेरी बास में स्याम जेंग दी अरि आईगा वा तोड़ दीना चुली के बंधन वा स्याम चिंग अगर मेरा कहना करेगा तो तु बहुत राज करेगा प्रेई दी ये राज तुम्हें मुभाराख हो मुझे नहीं चाहिए अरि आईगा वा तोड़ दीना चुली के बंधन वा आरे परिपला मुवा ले चाला गवारा हने परिपला मुवा हने परिपला गवा अरे परिपला मुवा आप है स्रिमान तिलीप सेड बांबे वाली बार बार लगातान नोडों की बाउचार कर रहे हैं यह कई सुभाई का प्रोश्कार है कहते हैं यह पहन तुभारी तुमको भाईया नहीं यह साहिया बना रही है पहन आज तुझे क्या हो गया है किस पागलपन का तौड़ा तुझे पर गया है पहन में तेरे हाथ चुड़ता हूँ मुझे माप कर देदे हैं एक दो रही ली मैं नहीं अलबेली दूझे साजन के रिंगी अगे एक ही तो रही ली मैं नहीं अलबेली दूझे साजन के रिंगी अकेली आई पर तो रहा चुरों के पंधर नहीं हाँ अले पर बलाँ के रहा तो रही ली मैं तुझे मेरा कहना करेगा कि नहीं तिदी और दूर से दाले से तवी करेगे तुझे में खाल करेगे के दूर से ताले के शे ताम करेगे ये दिल थाने करे मेरा का हो माइका भी ना नहीं मानेगा मेरे कलेजे मेरे कल्यजे में तीर की तरह कर, अरी कम से समझा रही पर तुम माने नहीं! कभ से समझा कब इसे समझा आ रही पर तुम आने नहीं सोच ले इस का अजाम तु अब बुरा पाएदा जानती हो किसी की और सुनूंगी नहीं भेज मुल के दमे जमुल मैं कहते हूं स्याम सिंग मान जाएगा ना तु मुझे दी दी मत कम मैं कहते हूं मान जा स्याम सिंग अरि तड़ी पेला मुरी तड़ी जवानी अरि को पहले लगा निर्हागी स्याम सिंग जशब जवानी कहा धर्या कहा जुराए हमारी जवानी यह आप आवे सिर्वान दिलीव सेड बांबे वाले उनकी ओर से ग्यारा रुपाय का प्रोश्कार जव बीमारी तुम्हरे है सामने आओ जव बीमारी तुम्हरे है यही बीमारी एक दया मुरे बोकरी के होई के रहा है यह बेर बोकरवा काही मिश्काल मारे बोकरी ओं मसका मा ठॉकल यह भाय करे को रहे है अगर तू राज करना चाहता संकरगड़ में तो मेरी बात सुन आपे स्रवास तुम मार खाई हो तो लेो दासों इस काल लाई लेो हमका मरवावे के पैसा दें जाजा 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 जाजाजा जाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजाजा अरे बाहियां में कशी के सही आँ स्याम सिंग मेरी आग लगी सरे दिदी तु क्या कर रही है तुझे ये नहीं समझ में आ रहा क्यों नर्क में जा रही है वे तेरे हाँ चोड़ता हूं अरे बाहियां में कशी के सही आँ मारे लूग कचक हलो आप है स्रिमान कोम नाम सामने बैठे हुए भाई सहाब हैं किस पेशल आपके लिए दे रहें खेली पहन कर रिष्टा मानने पर हाँ मुझे आना थे सब चीज का दर्द समझा थे समझा थे ना अन्ना कहो साइटाई इतना वकरक इतना पेले कि कहो महीनन मुश्कुराओ लेकिन कहना कैसे आम सिंग तु मेरा बात नहीं मानेगा नहीं मानेगा दीदी तो तु यहां से जा भी नहीं सकता ये राज कुमार इमनाक्षी का वादा है मैं जा रहा हूँ दीदी कहां जाएगा मैं महल से जा रहा हूँ अरे पाहियां में कशी क्यों सहीया माने लूं कक... बचाओ! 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 भे राजे! बचाओ, हरा राज किस तरीक्याश्तिन में साप प Bennett रहा है बताओ या काओ, भाईया अपनी नजरों से देखा तुमने शर्म हया सब कुछ भूल गया है यह आप है दिलिपसेड जी यह बंबे वाले 11 रुपाय खाली साहिया बने खोशिवा दियान रहा लेकिन साहिया का फालो मिल जाए फालों सा धन्नवाद महाराज ऐसा भाई किसी में इनको न दे भनवान लग देंता घवलाओ नहीं राश्कुमारी महाराज की साथ में है घवलाओ नहीं पापा मैं इसे क्या समझती थी मैं हर वर्षिस के राकी बनती चली आई लेकिन इसने राम जादे ने मेरी इच्छत के साथ केलना चाहा है यहां मेरे वगो शौंची नहीं बेड़ी घवलाने के कोई राश्कुमारी जी न घवलाओ ये शव करने से पहले ये तो सोच लिया होता कि ये तेरी पहले और तू तू इसका भाई है हराम चाहदे रिष्टे नातों को भूल गया अगर पापाजी अगर मैं जूट बोलू तू ठाड़े गंगा मैं या मैं करा जाए नहीं बेड़ी अरे तुम्हां याम रूट टोल ली जाए अरे और शीद्वे शाध्वे तू बना अशल पाण्याना ओल लगा दिया बदिकारते शात पूष्ट में जाग ये दाग हश्मत का हरामी उम्र भर छूटे नहीं और जैशा गजब तू ने किया ऐसा गजब हुआ सच बेलू मंत्री यजी और खाय कसम भगवान की और चाल दीदी ने फिलाया और शाम शिंग तू तू निकीला तू देशा गजब तार भार और शाम शिंग तू तू निकीला है का तार भारी और चराशों की ये तार ये पहला है तेरी चराशों की ये तार ये पहला है तेरी नहीं पापा जी बहुत वक्तिवी दोगे ये तार ये तार ये तार ये क्यों रे मैं बाच्पन से तुझे मंतरवार पाल का श्याने किया मैं कभी ने सोच शकती थी कि इसने ऐसे मेरे साथ खब्लाओ रहे गारा बताओ पिचारी के बिना कि इसके धूरा साला चला मैं सोच रहा था कि मेरा बेटा है तीन मेरा शहारा देगा लेकिन ये हराम जादा तो जैसा करते हुए शर्ट है आप है स्रिवार दिलीव सेट जी उनकी उपसे क्यारों पागा प्रोश्कार और कहना है प्यार करने का अंजाम यही होता है मैं मालूम होना चाहिए मैं इसके हर वर्स राकी बांते चली आई हूँ लेकिन इस वर्स में बांदने के लिए से मैं बुलाई कबरे में मैं बुली भी यह राकी बदवालों लेकिन इसने अराम जादेने पता नहीं कोई नजा किया था सुना महराश और इसने आकर मुस्से उल्टी सीधी बात करने लगा अगर रियासत में लोग सुनेंगे क्यों बताओ राजकुमारे मिनाखी के साथ इतना गंदी अरकत करता है तुख्या आपकी इजट रहेगी महाराज इंसाप होगा उर में खता हूँ मैं हरसा जामत यद्वा और इसमें खाता हूँ ये बापा और इसना जामत ये तो मुझी अब हाँ जाम के तोला तरत खाले महराश मैं तुझे सब जा रही थी तु कोई न सकिया था मेरे क्या सबना थे मेरी भाभी आएगी मैं बहुत सारा नेग लोगी लेकिन क्यों होना हम जाते मेरे इंच से खेलना चाहा अगर वक्त पर मेरे पिता जी और मंतरी जी नहीं आ जाते तु आज में बरबाद हो जाती है अगर तुझे चवानी का चुरून इतना चाहा था मुझे कहा होता मैं महाराश्य कैकर तरी शादी करवा देता और तुने अपनी बहेन की शाधेशा दुष्कर्म करना चाहाए अगर मंतरी जी आप नहीं जाता महाराश्य के महाराश्य के हराल करता है इज जाग ढाते हुए तुझे सादी म नहीं हरााव जोता है हलो हलो आप है स्रिबान किलीप सेड़ जी बांबे वाली उनकी वेपसे ये क्यारा उपाइगा प्रोश्कार कहते हैं साले राजकुमार होका तुमने ऐसा इंजाम किया है कि दिल पस्ताएगा अगर मंत्री जी आ और पिता जी नहीं आ जाते तो मैं आज हम लुट जाती बरबाद हो जाती खबला उन ही राजकुमारी सर्म आई नहीं सर्म आई किन मैं सोचता था कभी जीवन में कि मेरा बेटा ऐसा हरान निकलेगा करचे मालूम होता हैदा होते हुए तेरा तबाद गला उठेगा महराश इंसाफ करोगे नो तोशी है तुम्हारा बेटा दोशी है तुम्हारा बेटा उससे सजाए मा सुनाओगे अगर अगर में अपरे आखों से ना देखता अगर मंत्री के कहने में आठा तो में यकीन नहीं होता हो डाख मंत्रीवार अगर मैं जूनट बोलू अगर मैं जूनट बोलती हूं तो मैं ठाड़ा गंगा मैं यह लील जाए इसमाहिल में रहेगा तो मैं नहीं रहूंगी मैं चलिए घबड़ा रहे इंसाफ होगा महाराश आपके काश तुमने शाम सिंग को अपना फैसला नहीं सुनाया तो राज कमारी मिनाची अपनी चांग देदेगी नहीं कम ही नहीं पैसला इसे वाट सुनाओंगा इस राम चांगे आप है स्रेवाज तिलेब सेड बाम्बे वाले